विक्टोरिया मेमोरियन्स विक्टोरिया महरानी वी गारी ले ले रो हाँ दोस्तो देखे तोप यहाँ यह तो दोस्तो स्वागत है आपका सी किसानी व्लॉक्स पर और आशा करता हूँ आप दोस्तो एक दोब फिट और फाइड होंगे और दोस्तो इन दिस वीडियो विक्टोरिया मेमोरियल जी यहां दोस्तो घर से साड़े पांसो किलोमेटर दूर गाड़ी चला के हम पहुँच गया है कोलकाता सिटी जी यहां दोस्तो और आज हम एक्सप्लोर करेंगे विक्टोरिया मेमोरियल को कोलकाता ने हमारा वेलकम किया बारिश से दोस्तो और बहुती सुआना मौसम है चलते हैं अपनी डेस्टिनेशन की तरफ दोस्तो वो देखिए भोड़े का बच्चा भी है यह विक्टोरिया मेमोरियल आ रहे हैं यहाँ स्पास की जबाँ है विक्टोरिया मेमोरियल हम दोस्तों पहुंच चुके हैं फटा फट जाके अपनी टिकेट कर लेते हैं वह से और यहां का टिकेट का प्राइस दोस्तों 50 रुपीज पर परसन है फॉर्नर्स के लिए फाइव और रुपीज है तो टूटाउजन ट्रिंटी फॉर का रेट है दोस्तों और यहां पर यह देखे यह गोल गोल चकर बना हुआ इसके सामने विक्टोरिया मेमोरियल है और सामने यह देखे दोस्तों यहां पर टिकेट मिलती है और फटा फटा का 30 रुपीज है और म्यूजियम के साथ 50 रुपीज है कि कोलकाता के शान कहे जाने वाले विक्टोरिया मेमोरियल के फ्रंट गेट पर हम पहुँच चुके हैं दोस्तों और सामने देखे दो लोएन के कितने बड़े स्टैचू यहां पर लगाए गये हैं और दोस्तों सामन के चारो तरफ आपको बहुत सुंदर गाडन जहरने के साथ आपको मिल जाएगा दोस्तों हम पहुँच चुके हैं महल के एकदम करीब और इसकी जो टाइमिंग है दोस्तों मंगलवार से लेके रवीवार तक की है दस बज़े से लेके साइकाल साड़े चार बज़े तक और मंडे क्लोज रहता है ये दोस्तों और ये है विक्टोरिया रानी का महल दोस्तों इतना बड़ा ये महल है इतना शानदार ये महल आपको देखने में लगेगा और इसके चारो तरफ दोस्तों जीले बनी हुई है पूरा बगीचा बना हुआ है अब बैठ के अराम से विश् करिए ये बाहर का नजारा ये देखिए दोस्तों कितना बड़ा यहां पर तालाब बनाया हुआ है और इस तरफ भी है और उस तरफ भी है दोस्तों और ये रोसन भाई हेलो भी कर रहे है अंदर जाने से पहले फटा फट दोस्तों इंजोई करे एक महल का वाकरांड उसके लिए आपको अंदर की बीचेजे दिखाएंगे दोस्तों कि मैं दोस्तों अरुक आदर है ना वाजतों अ सामने दोस्तों देखे यहां पर सिक्यूर्टी चेक होता है यहां पर पूरा आपको चेक किया जाएगा उसके बाद आपको एंट्री मिलेगी और यह देखिए दोस्तों महल के अंदर आ गए हैं और हमारे लेफ्ट साइड में और राइड साइड में दोनों साइड में हमारे म्यूजियम का जो सामान है वो रखा हुआ है आप दोनों जगा जाके देख सकते हैं दोस्तों और सामने यह देखे रानी विक्टोरिया की जो प्रतिमा है वो ज इदर चेयर चेयर के लिए यही सारी चीज़ है देखने के लिए यह महल 1906 से लेकर और पब्लिक के लिए जो भी इसको मीजियम के लिए जो दिखाने के लिए इसको पूरा ओपन किया गया वो 1921 में उपन किया गया था दोस्तों इस महल को बनाने में इतना लगबक समय लग गया है और यह महल बहुत ज़्यादा बड़ा है और कुछ मैडल से देखिए यहां पर लगाए गया है और यह देखिए दोस्तों कितना बड़ा महल है और सामने विक्टोरिया रानी की जो प लगाते हैं कि महल के अंदर और क्या क्या चीजे हैं लगबक तीर हजार से ज़्यादा चीजें आपको देखने को मिल जाएगी सामने देखिए कितना बड़ा तोप यहां पर रखा हुआ है और साथ के साथ यहां पर देखिए तलवारे पर तोप में यूज होने वाले गोल है सामने और यहां पर पूरा मैप यहां पर रखा गया यह देखिए दोस्तों शिशे के अंदर पैक है पूरा यह देखिए इस पूरी जगा का मैप है और हमने भी इसका वॉकराउंड लिया दोस्तों पूरा अच्छे से इसको देखा और यह काफी इंट्रेस्टिंग लग मुंजियम है दोस्तों बहुत ही अच्छा है और Mr.Mossar २ौ धे दीजय के Medical दब तक आप इसका कड़ले ले ये देखई चारो तरफ से पूरा आपको दिखाए देगा और wanagy कैनल स्झीन, पंक्यति गर्णा लगाई गई हैं ये देखिए यहां पर कुछ क्रंट के किताब भी रखी गई है और अलग अलग भाशाओं में रखी गई है सारी बुक्स नीचे का फ्लोर एक्स्प्लोर करने के बाद दोस्तो हम चल दिये सीधा उपर के फ्लोर के तरफ वहां पर जो चीजे रखी गई है म्यूजिब में उसे भी देखने के लिए तो हम चल दिये दोस्तों फर्स्ट फ्लोर पर और यहां पर दोस्तों यह देखिए यहां पर इसका एंट्री गेट बना हुआ है और यहां से लोग अंदर जा रहे हैं और हम भी अंदर जा रहे हैं दोस्त जहां पर यह मुवीज चलती हैं जो भी हमारे freedom fighter जो भी हम जो भी हमारे देश की जिन्हों ने जो भी किया है उनको लिए heads off है और उनके प्रति यहां पर movie को run किया जाता है दोस्तो जितने भी हमारे इंडियन freedom fighters रहे हैं जिन्हों जो हमारे देश के hero रहे हैं उन सबी की रिवॉल्वर गन्स यहां पर रखे गए हैं दोस्तों इस म्यूजियम के अंदर एक एक करके आपको मैं दिखाता हूं यह देखिए दोस्तों यह रिवॉल्वर है यहां तियार है यहां पर सकते नाम के साथ मेंशन किया हुआ है यह देखिए दोस्तों इतनी बड़ी रफल है बुलेट्स के साथ यह रखे हुआ हैं अभी किनके हैं यह तो नहीं कह सकते दोस्तों लेकिन उपर वाला जो फर्स्ट फ्लोर है जो विक्तोरिया मेमोरियल का वहाँ पर आपको यह सारी चीज़े देखने को मिल जाएंगी दोस्तों और यह देखके बहुत अच्छा लगता है है और हमने इसका पूरा वोकराउंड ले लिया दोस्तों यह देखें कि महल विजिट कर लिया हैं दोस्तों हमने बहुत हमें अच्छा लगा तो आज की व्लॉग में इतना ही दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइफ जुरूर करें महल गूमते कुछ लगे हुआ है तो हमने बनवाई है अपने लिए पापरी चार्ट तो हम जब तक इन्जॉय करते हैं आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तो